बहिया वो देखिए वो दुष्ट असुर मा की पूजा को भंग करने के प्रयास में लग चुका है बहिया शेश असुर भी मात्र हमें छल्ले ही आये हैं इसलिए हमें इनका पीछा कर समय व्यर्थ नहीं करना चाहिए अपित्यू उस दुष्ट को मा के पास पहुचने से रोकना चाहिए हमें देवराजिन आप अन्य देवताओं के साथ मिलकर इन असुरो को इसी शेत्र में रोक कर रखिये तब तक हम जाकर उस असुर को रोकते हैं जो मा तक पहुचने का प्रयास कर रहा है यह भोकव मर कैसे अपनों रहाए प्रुर झाल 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 इप कह रहा हिसू झाल झाल तो ये थी दुष्ट दुर्गम असुर की योजना, हमें विध्याचल परवत से दूर लाकर, अपने इन योधाओं और अपनी सेना से चारो और से हमें खेर कर, हमें उज्जा कर रख दिया है उसने, जिससे उसका वो अन्या असुर, मा के पूजा स्थल तक, कहुच उने में सपाल हो जाए अब तो उलज गए तुम मेरे जाल में, इसलिए कुछ भी करने में, आसमर्थ हो तुम देवता, क्योंकि मेरी आसुरी सेना तुम्हें, देवी आदी शक्ती से बहुत दूर ले आई है देवताओ, जासे मेरे चार असुर महारती, तुम्हें कही और नहीं जाने देंगे, और उधर गणासुर, देवी आदी शक्ती की पूजा को पूर्ण नहीं होने देगा, बस वो एक बार देवी आदी शक्ती को मेरे समक्ष ले आए, तो सुर्म आजी यूद, प्रतम दीवस ही निपढ जाएगा, इस असुर के कपट जाल ले तो, एक महा संकट में डाल दिया है हमें भईया, अब क्या होगा, क्या करें हम? मेरे योजना सफलता की ओर बढ़ रही है, प्रणाम असुर समराट, समराट, जो कारे आपने हमें सौपा था, हमने वो पूर्ण किया, हाँ असुर समराट, ये देवता तो हमारे जाल में खुलच ही गए है, अभेद जिसका तन वो गैंडे के स्तमान, आगे से मिरा भेदी असुर रागमन कर रहा है उन पर, और दाइनी ओर से अपने दोनों मुखों से विशेले द्रवे का प्रवा करता, दुनों का सुर है, और उन सबसे अधिक घातक है, विभकता सुर, जो किसी को भी विभक कर सकता है, अधर गणा सुर, हती शिग्र देवी आदी सक्ति के निकट होगा, भव करेगा उसकी पूजा, और पून करेगा मेरी योजना, हाहाहा तुमार का अर्थिके, हमेना सुरोसने पठते हैं आप जाकर उस असुर को माता की और बढ़ने से रोखिए नई देवराज, देव सेना पती होने के नाते इस युद्ध में देव सेना का नेद्रत्व करना मेरा करतब है इसलिए गणेश, उस असुर को मा के पुजास्थल तक पहुशने से रोकने का कार्यत्व तुम्हारा होगा एंद्रदेव, मेरे कुचकरी व्यू को नहीं भेज सकोगे तुम रोक नहीं सकोगे तुम गणासुर को अवश्य पहुचेगा वोस देवी तक त्रम्बकम यजामहे सुगंधिम् पुष्टिवर्धनम् और वारुकमे वबंधनात मृत्योर मुक्षयमाम्रता प्रथम पोजी गनेश जी इस तुष्ट असुर को मैं अभी आपके मार्क से हटाता हूं और अभी तुष्टिए टुमरता मृतिआ अद्बुत है अभेदी अद्बुत महान आपराजे और आशुरी शक्तियों का परिज़ दिया है इस अभेदी ने देवराज आप चिंता मत कीजिए मैं आ रहा हूँ आपकी सहायता के लिए सहायता करोगे तुम इंद्र देव की केंदु मुझसे तुम्हारी रक्षा करने में तुम्हारी सहायता कौन करेगा मुझे शिगरता करनी होगी तीपर गती से वहां पहुचना होगा जिससे की वो मा के निकट पहुच भी ना सके इतने भी क्या शिगरता है गजमोख आगे बढ़ने के पुर्व मेरा सामना तो कर लो साधान रुट गड़े उससे भेट करने के स्थान पार तुम बहां कहां बढ़े जा रहे हो इस असुर का उपाए मैं करता हूँ देव से ना पती उपाए तुम मैं करेंगा तुम्हारा हरा यह कैसा विशैला द्रव्य है जिसने मेरे खड़क को ही नस्ट कर दिया मेरी बुजाओं से बच कर कहा जाओगे देवताओं यह तो अत्यालते विकाट इस्टित्यूट परन्नों हो गई बहुत सोच विचार कर योजना बनाई है दुष्ट दुर्गमासुर ने जिससे हम में से कोई मा की और बढ़ते हुए उस असुर को रोक ना सके इसलिए उसने अभी अपने महायुद्धा को युद्ध करने के लिए भेजा हैं मेरा प्रतम वारी है सरुवत्तम प्रहार यहां मेरे शक्ति शाली और समर्थ असुर महायोद्धा उन देवतों को चारों ओर से बांद कर रखेंगे और उधार गणा सर देवियादी शक्ति का हरण करेगा अर्थात सावचित है मेरी विजय निश्चित है अब निकट है मेरा गंतवियस्थान कर लो अब जितने प्रार्थना करनी है देवियादी शक्ति गणा सुर्के आगमन होने के उपरांत किसी प्रार्थना का इस्मन नहीं कर पाओगी तुम अब जन्द की फूर को गया मन के माधे की शोभार नीलो चनती काल की जग में लागे आलो की किये आभार नीलो चनती के सुर्के आपगी तुम जड़ा में लागे तुम पिकास पुचाई पुमाप शीमा पुमाप शीमा अद्भुत अद्भुत प्रभाव है देवी आदी शक्ति द्वारा महादेव के जलाभी शेक का जैसे जैसे देवी आदी शक्ति की पूजा पूर्ण होने की निकट पहुचेगी वैसे वैसे यह मेग और भी गहने होते जाएंगे अद्भुत अद्भुत हरता हूँ मैं ये मत भूलो दुष्ट असुरों आज कोई भी विग्न मेरी द्वारा उस असुर को रोकने में बाधर नहीं डाल सकता जय मता दिशक्ति जय मता दिशक्ति जय मता दिशक्ति जय मता बिंदवाजिनी मैं भी देखता हूँ कि मेरी प्रचंड अग्नी को कब तक जगर कर लख सकेगा है अगनी दे आपकी अगनी और मेरे प्रचंड तेज के मेल को अधिक समय तक नहीं सह सकेगा ये जैमाद आदी शक्ती जैमाद आदी शक्ती उन्मुक पवन को कौन बांच सका है अपनी मुश्की और भुजा में मोर्ग ये भ्रहम है तुमारा देवताओ कि तुम इन चारों को पराजित कर सकोगे कितना भी फ्रफडालो किन्त तुम इन चारों को तनिक भी शती नहीं पुचा सकते हाँ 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 जाए माता अधी शक्ति मेरे इतने शक्ति शाली प्रहार का भी अनिक भी प्रभाव नहीं वास्प अभेदी हूँ मैं मुझ पर किसी प्रहार का कोई प्रभाव नहीं होता कोई नहीं भेश सकता मुझे इसलिए आप तुम मेरे पावातले मसले जाने के लिए तैयार हो जाओ कुवार कार्थ के सर्व प्रत्थम इस दुष्ट ने मुझे चुनाती दी थी इसलिए मुझे ही इसे आहाथ करने दीजिए मेरे अत्यंत शक्तिशाली विद्युत प्रभाव का भी इस तुष्ट अभेदी पर कोई प्रभाव नहीं हो तो फिर इसका सुहार पैसे संबभ है इसी विचार में टूपे हो ना तुम देवराज कि तुम्हारे वार मुझे पर कोई प्रभाव क्यों नहीं कर सके हड़े ये कहने की त्वचा है इसे भेदना इतना सरन नहीं इन तु अब मैं तुम्हें आवश्यकाष्ट पहुचाऊंगा वार कार्थिकेष्ट आपकी शक्ती शडभार में इसके मस्तिश को भेद कर इसका अंत क्यों नहीं कर रही है प्रतीत होता है इसकी त्वचा किसी भी आस्तरशट्र के आगाद से सुरक्षत और उसे कोई भेद नहीं सकता तभी आपके वज्ज्र के प्रहार से भी इस सुरक्षत रहा उस पर उसका कोई प्रभाव नहीं हुआ नहीं कुमार कार्थिकेष्ट आपकी शक्ती से अवश आहात हो गाई है अद्भुत आपकी शक्ती की धूंड शम्ता ने अब उस गेंडे को भी पीछे हटने पर व्यवश कर दिया कुमार कार्थिकेष्ट अन्ता ता एक असुरकांत हो ही गया कोई विलम नहीं होना चाहिए देवी आदीशक्ती को मेरे समक्ष्परस्तूत होने में किसी भी अवस्था में देवी आदीशक्ती का अनुष्ठान समपन नहीं होना चाहिए वूम नमस्षिवाद वूम नमस्षिवाद विच्छल बुद्धी, ओज गजमुक बालक को गड़ा सुर्तक पहुचने से रोको तब ही संबम हो गई इसे तो मैं रोक के रहूंगा यह अन्य सैन को को क्शती पहुचाए इससे पूर मुझे इसे यहां से दूर करना चाहिए अब यह उस गुफा में बंदी हुआ हमारी एक और चिंता दूर हुई इस जल का पान करो दूष्टा सुर्फ जगत के साथ साथ यह तुमारे लिए भी अत्यंत उत्तम है क्योंकि इस जल का पान करने से तुमारे भीतर का विशैला द्रव्य समाप्त हो जाएगा पात्वा बाहर आजाएगा असंभाव यह कैसे संभाव है यह मेरे अतिशक्ति शाली महान योद्धा है गणा सुर्फ के समान जिनका सामना करना किसी के लिए भी असंभाव था उन्हें कैसे निश्क्रिय कर दिया अन्देवताव ने मेरे गणा सुर्फ के मार्ग में आने का दुस्ता हस करने वाले कौन हो तुम धर्मपच पर चलने वालों के लिए विग्न हरता किन्तु तुम जैसे अधर्मी और दुष्टों के लिए विग्न करता वाह वाह सुन्दर अती सुन्दर गणा सुर्फ को बहुत प्रिये हैं विग्न अच्छा हुआ कोई तो आया मेरे मार्ग में विग्न बनकर अन्य था कोई जुनोती ही नहीं प्रस्तों थो रही थी मेरे समक्ष तो रोक सकते हो तो रोक कर दिखाओ मुझे देवी आदी शक्ति के निकट पहुचने से जिस मा आदी शक्ति की पूजा में तुम विग्न बनना चाहते हो तुम जैसे पापी तो उनके निकट भी नहीं पहुच सकते दुष्ट ऐसा तेज देव ये प्रभा मंडल है उनके चारों जगत जननी है वो उनकी भक्ति में पवित्र अतुनिय शक्ति है मुझे नहीं रोक सतोगे तुम सुरक्षित रहना चाहते हो तो हट जाओ मेरे मार्ग से रोकूंगा ही नहीं दुष्ट अपितु तुम्हें यहां से दूर भी भगा दूंगा मा के निकट तुम्हारी छाया भी नहीं पहुचने दूंगा मैं अब मुख से नहीं मुष्ठि अबरहार से संवात करेंगे हम